सब्सक्राइब कीजिए फोन एडवाइजरी चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेश्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वेलकम टू फोन एडवाइजरी मैं हूँ मनोज महरा पेश है मेरा न्यू वीडियो नमस्कार दोस्तो हम अपने फोन को चार्ज करते हुए कुछ गलतियां करते हैं जिसके कारण हमारा फोन 50% कम तेजी से चार्ज होता है और फास्ट चार्जिंग टेकनलोजी की भी पूरी स्पीड हमें नहीं मिल पाती दोस्तो क्या ही ये गलतियां इन गलतियों को दूर करने के लिए कुछ टिप्स आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखे लाइक करे ताथ ही दोस्तों में शेयर करे ताकि उन्हें भी ये महत्पूर्ण जानकारी मिल सके दोस्तों पहली कलती यह है कि हम लोग अपने फोन को बिना फ्लाइट मोड के चार्ज करते ही दोस्तों क्यूंकि हमारा फोन लगाता नेटवर्क सिगनल को सर्च करता रहता है जिससे हमारे फोन की बेटरी ड्रेन होती रहती है एक तरफ हम फोन को चार्ज कर रहे हैं, दूसरी तरफ नेटवर्क सर्च करने के लिए हमारे फोन की बेटरी ड्रेन होती रहती है अगर आप फ्लाइट मोट एक्टिव करके फोन को चार्ज करेंगे तो आपका फोन 25% तेजी से चार्ज होगा दूसरी गलती है डाटा केबल के इस्तेमाल पर जो डाटा केबल हमारे फोन के साथ आती है, वो तो काफी अच्छी होती है लेकिन जब वो खराब हो जाती है और मार्केट से हम कोई दूसरी डाटा केबल लेते हैं और अगर local data cable ले लेते हैं तो phone की charging speed काफी कम हो जाती है दोस्तो एक अच्छी quality की original data cable की मोटाई 24 gauge होती है जबकि local cable की मोटाई 28 gauge होती है आप जब भी data cable purchase करें तो आप ध्यान दे 24 gauge की ही cable ने अस्री नकली का फर्क यही है थोड़े पेसे जदा लगेंगे लेकिन आपका phone secure रहेगा और charging speed आपको काफी अच्छी उससे मिर जाएगी इसलिए हर बार आप genuine data cable ही purchase करें साथी दोस्तो अगर आप अपने phone को काफी जल्दी charge करना चाहते हैं तो phone को switch off करके charge करें एसा करने से आपके phone की बेटरी 50% तेजी से charge होगी phone को charge करने के लिए कभी भी computer या laptop के USB port का use ना करें इसका कारण यह है कि वहाँ से आपको 0.5V का current मिलता है जो आपके phone को बहुत धीरे charge करेगा इसलिए आप हमेशा अपने phone को charge करने के लिए wall socket का ही प्रयोग करें वहाँ से आपके phone को परियाप्त मातरा में current मिलेगा और आपका phone तेजी से charge होगा अगर आपके आपके phone को fast charging भी मिल जाएगी दोस्तो जो अगली गलती है वो power bank को लेकर है आपने देखा होगा power bank से जब भी phone charge करते हैं काफी समय लग जाता है और अगर आपके phone में fast charging का option है तो आपको power bank से fast charging नहीं मिलेगी इसके लिए आपको latest जो power bank आ रही है जिन power bank में fast charging का support है उनको use करना होगा अगर कोई power bank आपको 2.0 volt का output देता है तो वहाँ से आपको अच्छी speed मिल जाएगी और उससे कम का output मिलता है तो वहाँ से आपको अच्छी speed नहीं मिलने वाजी अगर आपके phone में wireless charging का option है तो आपका phone उतना तेजी से charge नहीं होगा जितना wire से होगा क्योंकि किसी भी wire की data transforming speed ज़्यादा होती है तो दोस्तो wireless charging से आपका phone wire से charge करने की अपिशा कम speed से होगा अगर कभी आपको जल्दी phone को charge करना हो तो आप wire वाले charge का ही उप्योग करें दोस्तो अगली जो गलती आपकी तरफ से होती है काफी common है और आप उसे सुनकर चोक चाहेंगे दोस्तो जब भी आप phone को charge करते हैं तो अपने back cover के साथ ही लगा देते हैं phone की जो battery होती है उसे अच्छी speed में charge होने के लिए 5 degree से 45 degree तक के temperature में रहना आवशक है कई बार हम back cover को लगा कर जब phone को charge करते हैं तो phone का charge इतनी speed से नहीं होता तापमान काफी बढ़ जाता है इसलिए अगर आप जब भी phone को charge करें तो back cover को remove कर दे इससे होगा क्या phone का तापमान संतुलित रहेगा और आपके phone एक अच्छी speed से charge होगा तो दोस्तों यही वो tips है जिनको follow करके आप अपने phone को 30G से charge कर सकते हैं कोई भी प्रशन आपके मन में हो तो comment section में लिखे वीडियो को like करे दोस्तों में share करे और जो हमारे नए महमान है चैनल को subscribe जरूर कर ले जय हिंद, जय भारत